हेलो दोस्तों, आज 20 मार्च है और आज हम करंट अफेयर के जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। और यदि आप इसकी पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हो तो पीडीएफ आपको Telegram channel पर मिल जाएगी। Telegram channel का नाम है Cool Techniques current affairs. तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं आज का क्या है। हाल ही में किस राज्य में मिशन ग्रामोदय का शुभारंभ किया गया? तो मिशन ग्रामोदय हाल ही में मध्य प्रदेश में शुरुआत किया गया। मध्य प्रदेश के बारे में कुछ जानकारी जान लेते हैं। तो जो मध्य प्रदेश है इसकी राजधानी क्या है? भोपाल। इसके मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल आनंदीबेन पटेल है। आनंदीबेन पटेल यूपी की भी राज्यपाल हैं। और जो मध्य प्रदेश है ये किसके साथ अपनी बाउंड्री साझा करता है? तो मध्य प्रदेश उत्तर प्रदेश के साथ, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़, इन पांच राज्यों के साथ अपनी बाउंड्री साझा करता है। तो ये जो मिशन ग्रामोदय है इसका उद्देश्य क्या है? तो मिशन ग्रामोदय का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में आवास प्रदान करना है। ये ग्रामीण क्षेत्रों में आवास प्रदान करेगा और इसको जो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और केंद्रीय कृषि विकास मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर, इन दोनों के द्वारा शुभारंभ या लॉन्च किया है। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के तहत कौशल मेले का आयोजन किया जाएगा। तो कहाँ पर कौशल मेले का आयोजन किया जाएगा? तो कौशल मेले का जो आयोजन है वो कारगिल में किया जाएगा। कारगिल में 24 मार्च 2021 को कौशल मेले का आयोजन किया जाएगा। तो कुछ जानकारी जान लेते हैं, जैसे ये है लद्दाख, और लद्दाख के बारे में हम जानकारी जान लेते हैं। ये लद्दाख एक केंद्र शासित प्रदेश है और लद्दाख की राजधानी क्या है? लेह। और यहाँ के उपराज्यपाल राधा कृष्ण माथुर। और लद्दाख की स्थापना हाल ही में 31 अक्टूबर 2019 को हुई थी। 31 अक्टूबर 2019 को कश्मीर की भी स्थापना हुई थी। कश्मीर और लद्दाख दोनों को एक साथ केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर दिया गया था। तो 31 अक्टूबर 2019। अब हम लद्दाख के बारे में क्यों जान रहे हैं? क्योंकि ये जो कौशल मेला है ये कुछ दिन बाद लेह में भी आयोजित किया जाएगा, तो इसलिए हम इसको जान रहे हैं। अभी हाल ही में तो ये केवल कारगिल में ही आयोजित किया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में किस देश ने ईरान को मैलाथियन 95% यूएलवी मैलाथियन 95% यूएलवी कीटनाशक प्रदान किया है? तो किस देश ने ईरान को ये जो कीटनाशक है ये प्रदान किया है? तो भारत ने ईरान को ये कीटनाशक अभी प्रदान किया है।
तो इससे पहले भी क्या भारत ने ईरान को ये यह कीटनाशक दिया था? तो जून 2020 में, जून 2020 में भी भारत ने ईरान को यह कीटनाशक प्रदान किया था और अब ये march 2021 में दोबारा से जो कीटनाशक है वो ईरान को भेज दिया गया है। इस इस कीटनाशक का उद्देश्य क्या है? ये जो कीटनाशक है जो टिड्डी हमला होता है उससे बचने के लिए ईरान को भेजा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सत्रह मार्च को भारतीय नौसेना ने पैसेक्स, तो पेसेक्स अभ्यास किस देश की नौसेना या नेवल आर्मी के साथ किया? तो जो पेसेक्स अभ्यास है वो मार्च सत्रह को भारतीय नौसेना ने बहरीन की नौसेना के साथ किया। तो अब ये नौसेना के साथ किया है तो ये कहाँ पर हुआ है, हिंद महासागर में या और कहीं? तो ये जो पेसेक्स अभ्यास है ये यहाँ पर पर्शियन की खाड़ी या फारस की खाड़ी में हुआ है और इसका नाम क्या है? ऑपरेशन संकल्प। ठीक है, इसका जो नाम दिया गया है वो क्या है? ऑपरेशन संकल्प। ये कहाँ पर हुआ है? फारस की खाड़ी। देखो ये है बहरीन देश और यहाँ पर ये फारस की खाड़ी, तो यहाँ पर ये पेसेक्स अभ्यास फारस की खाड़ी में बहरीन और भारत की नौसेना के बीच में हुआ है। ठीक है, ये बहरीन है, ये है कतर और यहाँ पर ये सऊदी अरेबिया। बहरीन के बारे में और जानकारी जान लेते हैं। जैसे बहरीन की राजधानी क्या है? मनामा। मुद्रा बहरीन दिनार और इसके प्रधानमंत्री कौन है? अल बकर बिन सुलेमान। अल बकर बिन सुलेमान। हाल ही में ग्लोबल रिसाइकलिंग डे कब मनाया गया? तो ग्लोबल रिसाइकलिंग डे 18 मार्च को मनाया गया। और मार्च में कौन से दिवस मनाए गए हैं? जैसे 16 मार्च को कौन सा दिवस मनाया गया है? 16 मार्च को वर्ल्ड वैक्सीनेशन डे मनाया गया है। तो 16 मार्च को वर्ल्ड वैक्सीनेशन डे मनाया गया है, आप इसको भी याद कर सकते हैं। तो रिसाइकलिंग डे ये क्यों मनाया जाता है? क्योंकि जिससे कि जैसे जो कचरा होता है, जैसे प्लास्टिक का कचरा या इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, तो उनको रिसाइकलिंग करने के लिए, रिसाइकलिंग पर ध्यान देने के लिए ग्लोबल रिसाइकलिंग डे मनाया जाता है। और इस बार की थीम क्या है? रिसाइकलिंग हीरोज। हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े फ्लोटिंग सोलर फार्म, तो दुनिया के सबसे बड़े फ्लोटिंग सोलर फार्म का निर्माण कौन सा देश कर रहा है? तो ये तैरता हुआ सोलर फार्म है और इसका जो निर्माण है वो सिंगापुर कर रहा है। सिंगापुर के बारे में जान लेते हैं। जैसे सिंगापुर की राजधानी क्या है? सिंगापुर सिटी, मुद्रा सिंगापुर डॉलर और यहाँ के राष्ट्रपति कौन है? हलीमा याकूब। हलीमा याकूब सिंगापुर के राष्ट्रपति हैं।
आईएनएस ध्रुव जहाज A E S A A E S A radar से लैस है। तो ये आईएनएस ध्रुव जहाज है जो भारत ने अभी अभी लॉन्च किया है भारतीय नौसेना के लिए। तो क्वेश्चन ये है कि ए ई एस ए में एस क्या है? ए ई एस ए जो रडार है इसमें, उसमें एस क्या है? तो यहाँ पर एस का मतलब है स्कैंड। एस का मतलब क्या है? स्कैंड। आईएनएस ध्रुव जहाज के बारे में और जानकारी जान लेते हैं। जैसे ये जो आईएनएस ध्रुव जहाज है, इसका काम क्या है? इसका काम ये है कि ये ट्रैक करेगा। किसको ट्रैक करेगा? उपग्रहों और परमाणु मिसाइलों को। जो दूसरा देश भारत पर हमला करेगा तो परमाणु मिसाइल और उपग्रह जो सैटेलाइट होते हैं उनको ट्रैक करने में ये आईएनएस ध्रुव जहाज काम करेगा। और ए ई एस ए जो रडार है, इसकी फुल फॉर्म क्या है? Active electronic scanned array. तो वहाँ पर जो एस था उसका फुल फॉर्म क्या था? स्कैंड। अभिनेता रिज अहमद को लीड एक्टर की श्रेणी में अकादमी पुरस्कार या ऑस्कर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो ये जो रिज अहमद हैं, इनको किस फिल्म के लिए ऑस्कर अवार्ड मिला है? तो जो फिल्म का नाम है वो क्या है? Sound of metal. Sound of metal यानी धातु की आवाज़। तो फिल्म का नाम क्या है? साउंड ऑफ मेटल के लिए इनको ऑस्कर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ये जो रिज अहमद अभिनेता है, ये कौन से देश के हैं? ये पाकिस्तान देश के हैं, लेकिन ये एक ब्रिटिश एक्टर हैं। पाकिस्तान देश के ब्रिटिश एक्टर हैं ये। तो इनको ऑस्कर अवार्ड में लीड एक्टर की कैटेगरी में सम्मानित किया गया है। माइकल होल्डिंग किस खेल से संबंधित हैं? तो माइकल होल्डिंग, इनको अभी अभी हाल ही में एक पुरस्कार मिला है। तो ये किस खेल से संबंधित है? आप यहाँ पर देख करके अंदाज़ा लगाइए कि माइकल होल्डिंग ये किस खेल से संबंधित है। तो देखिए यहाँ पर ये क्रिकेट बॉल है और ये क्रिकेट से संबंधित है। ये वेस्ट इंडीज़ के बॉलर हैं और इनको हाल ही में बेस्ट पंडित अवार्ड से सम्मानित किया है। और ये किसने सम्मानित किया है? ब्रिटिश खेल पत्रकारिता। निम्नलिखित में से किसने इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल के लिए छः स्पॉन्सरशिप सौदों पर हस्ताक्षर किए हैं? तो आईपीएल के साथ अभी अभी किसने हस्ताक्षर किए हैं? तो आईपीएल के साथ फ़ोनपे ने छः स्पॉन्सरशिप सौदों पर हस्ताक्षर किए हैं। तो ये जो छः स्पॉन्सरशिप सौदे हैं वो कौन कौन से हैं उनको जान लेते हैं, जिससे कि हमें ये जो है क्वेश्चन याद हो पाए।
तो फ़ोन पे ने आईपीएल के साथ स्पॉन्सरशिप सौदे पर हस्ताक्षर किए हैं। तो वो छः स्पॉन्सरशिप सौदे क्या हैं? तो चार तो जो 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 चार टीम है, जैसे Mumbai Indians, Chennai Super Kings, Royal Challenger Bangalore और दिल्ली कैपिटल, एक तो इनको स्पॉन्सर किया है। तो चार तो टीम को स्पॉन्सर किया है और plus Star India, Star India और इसके अलावा डिज्नी हॉटस्टार, तो इनको भी स्पॉन्सर किया है डिज्नी हॉटस्टार। तो ये इस तरह से छः स्पॉन्सर सौदे पर फ़ोनपे ने हस्ताक्षर किए हैं। फ़ोनपे के बारे में जान लेते हैं। जैसे इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बेंगलुरु में। और इसके जो फाउंडर और सीईओ कौन है? समीर निगम। इसके सीईओ हैं समीर निगम। निम्न में से किसने लंदन में अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय बनाने की घोषणा की है? तो लंदन में अंतर्राष्ट्रीय मुख्यालय कौन बनाने जा रहा है? ये एक कंपनी है और इस कंपनी का नाम क्या है? Hero Motors company. तो हीरो मोटर्स कंपनी ने अपना जो मुख्यालय है वो कहाँ पर बनाएगी? लंदन में। लंदन यानी इंग्लैंड या ब्रिटेन या यूके में। तो इसका जो हेडक्वार्टर का जो नाम है वो क्या है? Hero international. जो ब्रिटेन देश है इसके बारे में जान लेते हैं। तो ब्रिटेन की राजधानी क्या है? लंदन। यहाँ की मुद्रा पाउंड स्टर्लिंग। प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन और यहाँ का राष्ट्रीय खेल क्या है? क्रिकेट। march 2021 में अमेरिकी रक्षा सचिव, तो जो अमेरिका के रक्षा मंत्री हैं वो भारत आए। अमेरिका के रक्षा सचिव या जो रक्षा मंत्री हैं उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है Lloyd J Austin. Lloyd J Austin America के रक्षा सचिव का नाम है। तो ये भारत के जो रक्षा सचिव हैं यानी राजनाथ सिंह हैं, उनसे इन्होंने मुलाकात की है, लॉयड जे ऑस्टिन। तो ये हैं लॉयड जे ऑस्टिन। अमेरिका या यूएसए, तो इसकी राजधानी क्या है? वॉशिंगटन डीसी। मुद्रा अमेरिकी डॉलर और इसके हाल ही में राष्ट्रपति बने हैं जो बिडेन। march 2021 में मार्क रूटे को निम्न में से किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में चुना गया है? तो मार्क रूटे जो हैं वो किस देश के प्रधानमंत्री बने हैं? नीदरलैंड या डच। नीदरलैंड के वो प्रधानमंत्री बने हैं मार्क रूटे। नीदरलैंड, इसकी राजधानी क्या है? एम्स्टर्डम और इसकी मुद्रा यूरो। और यहाँ के जो प्रधानमंत्री कौन बने हैं? मार्क रूटे। इसके जो पिछले वाले प्रधानमंत्री थे वो भी कौन थे? मार्क रूटे ही थे।
सरकार ने सूचना दी है कि जीवन बीमा निगम LIC life insurance corporation का निजीकरण नहीं किया जाएगा। तो एलआईसी का जो प्राइवेटाइजेशन है वो अब नहीं किया जाएगा। एलआईसी की स्थापना कब हुई थी? तो इसकी हमको डेट बतानी है। इसकी ईयर क्या है? उन्नीस सौ छप्पन। उन्नीस सौ छप्पन में एलआईसी की स्थापना भारत सरकार द्वारा की गई थी। एलआईसी के बारे में और जानकारी जान लेते हैं। एलआईसी का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? मुंबई। और इसकी स्थापना एक सितंबर उन्नीस सौ छप्पन को हुई थी। और इसके अध्यक्ष कौन है? M R Kumar. Last question है ये, यूके सरकार ने घोषणा की है कि जेल से रिहा किए गए चोरों, जेबकतरों और लुटेरों को जीपीएस टैग पहनाया जाएगा। यूके के प्रधानमंत्री कौन है? तो यूके के प्रधानमंत्री कौन है? Boris Johnson. तो वहाँ पर जो चोर होते हैं उनको जेल से रिहा तो कर दिया जाएगा, लेकिन उनके पैर में इस तरीके से क्या है कि ये जो जीपीएस ट्रैकर है ये लगा दिया जाएगा। जीपीएस ट्रैकर से उनकी जो लोकेशन है वो पता चलती रहेगी। तो ये जो जीपीएस ट्रैकर है वो यूके की सरकार ने चोरों के पैरों में या कहीं पर भी लगाने का इस तरह से फैसला लिया है। यूके के जो प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। इससे अगली वाली वीडियो में हम 21 मार्च के लिए करंट अफेयर के क्वेश्चन जानेंगे। और यदि आप इसकी पीडीएफ चाहते हो तो पीडीएफ आपको Telegram channel cool techniques current affair यहाँ पर मिल जाएगी। Cool Techniques current affair आप Telegram channel सर्च करोगे तो यहाँ पर आपको इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। Thanks for watching the video.